Hello everyone, welcome to the Tpoint Academy. ये वीडियो चाहे पेरेंट्स देख रहे हो या बच्चे देख रहे हो, सबके लिए जरूरी है। Summer vacation आ रहे हैं, मई में हो जानी है, कई जगह ऑलरेडी बैंगलोर वगैरह में अप्रैल में चल रही है, महाराष्ट्र में वेकेशन हैज स्टार्टेड। तो वेकेशन जब स्टार्ट हो जाए तो ऐसी क्या पांच चीजें करें जो आपके वेकेशन को यूजफुल बनाए। स्कूल होमवर्क के अलावा, स्कूल से होमवर्क मिलते हैं, प्रोजेक्ट मिलते हैं, वो तो चलते हैं, बट बच्चा पूरे दिन वो नहीं करेगा या एज ए स्टूडेंट आप नहीं करना चाहते हैं। अब चाहे आप क्लास फोर्थ फिफ्थ के बच्चे हों या आप टिल नाइन्थ टेंथ में हो, टेंथ के बच्चे हैं तो चलो भाई बोर्ड्स की प्रिपरेशन में लग गया, लेकिन अदर वो क्या करे। सबसे पहली चीज, अगर आप बिलोंग करते हैं क्लास फोर्थ टू एट्थ नाइन्थ तक के स्टूडेंट, तो सबसे बेस्ट थिंग्स होती है कि आप एक बहुत छोटा सा कोर्स होता है और बहुत इंपॉर्टेंट है, आप वैदिक मैथ्स का कोर्स कर सकते हैं। मैं खुद पढ़ाता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी आठ दस बच्चे हैं और ये सारे के सारे बच्चे वेकेशन में, वेकेशन के बाद उनको पढ़ने की नीड उतनी नहीं होती है, वेकेशन में आराम से खत्म हो जाता है। अगर आपको लगता है कि आप, और वैदिक मैथ्स तो किसी भी एज के बच्चे सीख सकते हैं, तो उसमें कोई वो दिक्कत नहीं है और बहुत ही आसान चीज होती है और कमाल की चीज होती है। दूसरा, अगर बच्चे की कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम है तो बच्चा उसी समय पे अपनी कम्युनिकेशन स्किल को भी इंप्रूव कर सकता है। बेस्ट टाइम होता है पेरेंट्स के साथ टाइम स्पेंड करे या घर पे जो भी हो, या आप उसकी कम्युनिकेशन स्किल रिगार्डिंग क्लासेस लगवा सकते हो। कम्युनिकेशन स्किल मतलब कम्युनिकेशन, बात करने का तरीका होता है। अगर आपको लगता है इसमें बच्चे की इंग्लिश इशू है, so go through the English classes, मतलब उसके रिगार्डिंग। हिंदी में भी कई बार बच्चों को दिक्कत होती है या नॉर्मल कॉन्फिडेंटली बोल नहीं पाते, जो कि एक इशू कैरी करता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट का भी। तो कम्युनिकेशन स्किल के साथ पर्सनालिटी डेवलपमेंट की भी क्लासेस ले सकते हैं। क्योंकि मैं अभी वेकेशन में ये सारी क्लासेस पढ़ाता हूँ तो मुझे समझ में आता है कि बच्चों में ये सारी, छोटे बच्चे हों या बड़े बच्चे हों, उनमें ये सारी दिक्कत होती है और वो ग्रुप में या चालीस बच्चों की भीड़ में कभी-कभी बोल नहीं पाते हैं। लेकिन आप उनको पर्सनली ट्रीट करें, मतलब बच्चे के अंदर जो चीजें थोड़ी सी लैक करती हैं या जो बच्चे को लगता है मुझमें ये कमी है, वो इस पे वर्क कर सकता है। इसके वैरायटी ऑफ वेज हैं। Personality development, the way I am talking to you, जिस तरह से मैं खड़ा होता हूँ, मेरी हैंड मूवमेंट्स क्या हैं, क्या मैं शेक करता हूँ, मेरे आई कॉन्टैक्ट आपसे कैसे हैं, इन सारी चीजों को पर्सनालिटी डेवलपमेंट में लाया जाता है। और इसके लिए कोई जरूरी नहीं कि बच्चा अच्छी इंग्लिश या बच्चा हिंदी अच्छी हिंदी बोलता हो, बच्चा जो भी लैंग्वेज बोलता है उसमें उसका बॉडी लैंग्वेज कितना कॉन्फिडेंस है, ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। ये आप ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी सीख सकते हैं, इसकी बेटर ट्रेनिंग दी जा सकती है। I also give this trainings और बच्चों में इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। ये दो महीने में बच्चा काफी अच्छा कर सकता है। कम्युनिकेशन स्किल में मैंने जैसे बोला, चाहे उसकी हिंदी हो, इंग्लिश हो, बंगाली हो, कन्नड़ा हो, जो भी लैंग्वेज बोलता हो, कैसे वो डिलीवर करता है अपनी बातों को, कैसे वर्ड्स को स्ट्रक्चराइज करता है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा बात करें तो दूसरी है कि do creative activities in afternoon. जो आपका आफ्टरनून का टाइम होता है, अक्सर क्या होता है, माँ बाप सो जाते हैं या बच्चे कहते हैं सो जाओ, नहीं, आफ्टरनून में बच्चे का माइंड ओपन होता है बहुत ज्यादा। उस टाइम पे बच्चा हाईली एक्टिव होता है, उस टाइम पे उसको सुलाने से बेटर है कि वो इस तरह की, जैसे अगर उसको पेंटिंग है तो पेंटिंग करे, हैंड राइटिंग खराब है तो उसको कैलीग्राफी की बुक्स ला के दीजिए, वो हैंड राइटिंग पे वर्क करे, डेली दो पेज दे दीजिए, आराम से लिख लेगा। हैंड राइटिंग को वर्क कर सकता है और सुधार सकता है, अगर वो गंदा लिखता है तो सुधार सकता है। ये बहुत ही अच्छा टाइम होता है और इसके लिए आपको कोई टीचर हायर करने की जरूरत नहीं है। ये कोई भी पेरेंट, घर का कोई भी सदस्य बुक्स ला के दीजिए, बहुत सारी मार्केट में मिलती है, आपका हो जाएगा। इसके अलावा जैसा मैंने यहाँ पे मेंशन किया है कुकिंग। अब आप सोचेंगे छोटे बच्चे से क्या कुकिंग करवाना, हाथ में क्या चाकू, नहीं यार, समर में उसको समर ड्रिंक्स बनाना सिखा दीजिए, रसना बनाना, शिकंजी बनाना, सत्तू बना, सत्तू का ड्रिंक बनाना। अगर बच्चा सेवन्थ एट्थ में है तो ऐसा मत सोचे किसी ना किसी दिन तो उसको चाकू उठाना पड़ेगा। बच्ची है, आप थोड़ी बहुत चीजों में इन्वॉल्व कर दीजिए कि कभी आप नहीं है घर पे तो एटलीस्ट मैगी कुक करके खा ले। बाहर से स्विगी और जोमेटो से खाना is not preferential option. At least cooker में दाल चढ़ा ले, हल्दी में और मसाले में पीले कलर की, उसको फर्क पता चले, पता चले कि चाय में चीनी और कॉफी में कब डालना है। अंडरस्टैंड? बेसिक चीजें आप अपने बच्चे को साथ में किचन में लेके खड़ा होके सिखा सकते हैं, ये गलत नहीं है। जिस तरह का समय है, आपको बच्चों को हॉस्टल में भेजना पड़ेगा, बच्चे को हॉस्टल में भेजना पड़ेगा, हो सकता है फिर वो अपनी जॉब के लिए अकेला रहे। एक टाइम के बाद, आजकल टेंथ या ट्वेल्थ के बाद बच्चे घर पे नहीं रहते हैं, तो उनकी बेसिक स्किल्स को आप यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं और ये कोई जरूरी नहीं कि एंड टाइम पे डेवलप किया जाए। इस तरह से क्या होगा कि उसका टाइम भी यूटिलाइज होगा। हो सकता है कि किसी दिन आप थक के आए, आपको कोई समर ड्रिंक बना के वो पिला दे, जिससे आपको काफी राहत हो। इतनी बेसिक चीजें आप बच्चों को सिखा सकते हैं अपनी प्रेजेंस में, जब लगे कि ठीक, then okay, बहुत ही इजी चीज है, ठीक है। बच्चा चेस जैसे गेम्स को, मतलब माइंड क्रिएटिव रिलेटेड गेम्स को खेल सकता है, उसके साथ बैठिए। आप एज ए पेरेंट्स जब तक टाइम नहीं देंगे, टीचर हायर कर करके आपके बच्चे का कोई कल्याण नहीं। Summer vacation में अगर वो गांव गया है, बाबा दादी के पास है, तो वो अच्छे से टेक केयर कर सकते हैं, उनके साथ इन्वॉल्व कर दीजिए, ठीक है। ये अभी मैं बात करूं उन बच्चों की जो अर्बन एरियाज में ही अपना वेकेशन बिता रहे हैं, एक आध दस दस दिन के लिए घूमने जाएंगे कहीं हरिद्वार, बनारस, जिस एरिया में जहां रहते हो, बट उसके बाद फिर उनको घर पे रहना है। एक चीज बच्चों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, wake up early in the morning. जैसे आप स्कूल के लिए सेवन और एट ओ क्लॉक जाना होता है, प्लीज ऐसी आदत बिल्कुल ना डाले बच्चे कि आप उठ रहे हो नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, और मामा बाबा ने भी छूट देखी छह सात बजे उठे। देखो सुबह क्या होता है, गर्मियों में नौ दस बजे बहुत धूप होती है, आपका सर फट जाएगा बाहर जाएंगे, लेकिन छह सात बजे सुबह सुबह इतनी अच्छी ये जो गर्म हवा होती है, सुबह ठंडी होती है कि आप उठिए और कोई भी आउटडोर गेम्स खेलिए ना, एनी फिजिकल एक्टिविटी कीजिए। अगर बच्चे ने कभी आउटडोर गेम्स नहीं खेला तो this is the time. एक बैट ले लो, बॉल ले लो, मारो दीवार पे, बॉल आ रही है, बैडमिंटन ले लो, उठा के खेलो, फुटबॉल ले लो, अपने पैर से मारो, खेलो, do some physical activities ताकि आपके अंदर से वो गर्मी निकले बाहर। आपके अंदर हाईली एक्टिव है बच्चा, बच्चे के साथ पेरेंट्स खेले, ये बहुत ज्यादा जरूरी है फिजिकल एक्टिविटी के लिए। इवनिंग में आप कर सकते हैं अपनी कोई भी हॉबी कंप्लीट, जैसे बच्चे को डांस पसंद है तो डांस क्लासेस चला गया, म्यूजिक जाके सीख लिया। अगर मोबाइल गेम्स का एडिक्शन है तो थोड़ी देर भाई उसको दे दीजिए कि ऑनलाइन गेम खेले, लेकिन पूरी कोशिश करें कि वेकेशन टाइम में ऐसा नहीं कि बच्चा टैब लेके दिन भर जू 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 कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, क्योंकि स्टडी टाइम में भी काफ़ी थिंग वो चीज़ें वो ऑनलाइन सीखेगा, उसकी आंखों पे आ जाए तो योगा कर सकता है, कुछ भी ऐसा डांस से लेके अदर चीज़ों को वो कर सकता है जो कि उसको थोड़ा सा शाम में फिजिकली एक्टिव रखें, खाने की चीज़ों पे आप ध्यान दे सकते हैं। फिर नाइट में नॉर्मली मैं सजेस्ट करता हूं कि सोने से पहले आप मूवीज वगैरह देखते हैं तो मोबाइल पे बच्चे को रील्स वगैरह देखने से रोकने के लिए कोई बुक पकड़ा दें। कॉमेडी हो सकती है, हिंदी की हो सकती है, पंचतंत्र की कहानियां आजकल इंग्लिश में अवेलेबल हैं, नॉवेल्स हैं। बच्चा थोड़ी रीडिंग करे, रीडिंग करने से क्या होता है, उसकी बुक रीडिंग की कैपेसिटी से उसको बिटवीन द लाइंस पढ़ने आएगा, स्पेलिंग्स पे वर्क करेगा, शब्दों पे कमांड आएगी, तो वो कम्युनिकेशन स्किल में उसके लिए काफी हेल्प करेगा। ये अर्बन एरियाज में रहने वाले बच्चों के लिए काफी अच्छा है। अगर वही बच्चा गांव में गया है तो उसके लिए सबसे खास बात क्या है, अगर वो गांव में गया है तो अगर गांव में सीनियर्स हैं तो उनके साथ वक्त बिताए, वहां पे क्या होगा। प्लस ऐसा नहीं कि बच्चा है उसको धूप पे मत निकालो, सुबह लेके निकल जाइए, शाम को लेके निकल जाइए, खेतों में निकल जाइए, उसको वहां की ज्योग्राफी समझाइए, मिट्टी को उठाइए और उसको समझाइए कि ये चिकनी मिट्टी है, ये सैंडी सॉइल है, ये क्ले सॉइल है। वो बच्चा बुक में पढ़ता है, उसको दिखाइए। अगर आप खेतों से रिलेटेड हैं, कौन सी फसल उगाई जाती है, क्या खरीफ की फसल है, क्या रबी की फसल है, गांव के किनारे नदी है तो ये नदी क्या है, इसका सिस्टम क्या है, वहां के सराउंडिंग में इकोसिस्टम क्या है, ये वाटरमेलन की क्रॉप है, कैसे ग्रो होती है। आप समझ रहे हैं ना, बच्चा ऐसा ना समझे, गांव के लोगों की शैली को समझाइए, रहने की स्टाइल को, क्यों वो लोग वैसे रहते हैं, वहां के लोगों से मीटिंग कराइए थोड़ी। ऐसा नहीं, कई बार मैं देखता हूँ शहर से बच्चे कहते हैं, अरे इसको नहीं पता बच्चा शहर में रहता है। अरे नहीं पता तो पता करवाइए, रियल लाइफ में वो ऐसे ही लोगों से अपने सराउंडिंग में मिलेगा। तो कहीं उसके माइंड में ऐसी बात ना है कि गांव के लोग देहाती गवार जैसी जो फीलिंग माइंडसेट में भर दी जाती है, नहीं। तो गांव में काफी बदलाव आ गए हैं, गांव गांव नहीं रहे हैं, सारी फैसिलिटीज बदल गई हैं, अच्छे रोड्स हैं। उसको वहां का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, कैसे गांव में प्रधान होता है, वो वर्क करता है, आप कैसे उसको डेमोक्रेसी से रिलेटेड, रियल लाइफ से रिलेटेड समझाइए, क्योंकि रहना देश में है, देश में डेमोक्रेसी है। इस तरह से आप चीजों को समझाएंगे तो गांव से भी रिलेट करेगा। ये सबसे फाइव बेस्ट थिंग्स हैं जो बच्चा एक Summer vacation में करेगा। अगर इतना भी कर पाते हैं इसमें से कुछ भी, बच्चा आपका ग्रूम होगा। अगर थोड़ा स्लो है तो कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट है तो मोर कॉन्फिडेंट, उसकी समझ बढ़ेगी। ब्रॉड माइंड कंसेप्ट बढ़ाइए, रट्टाफिकेशन वाली चीजों को बिल्कुल ना कराइए। क्यों? क्योंकि अब तो सीबीएसई के भी पैटर्न में चेंज होने वाला है, न्यू एजुकेशन पॉलिसीज में बहुत सारी चीजें आएंगी कि रटना कम समझना ज्यादा। तो जब वो रियल लाइफ प्रॉब्लम आएगी तो बच्चा जब उस टू बी एच के रूम से निकल के रियल लाइफ से जुड़ा रहेगा, तो शाम में मार्केट जा रही है उसको लेके जाइए, शहर में है कि मार्केट में वो कैसे करना है, उससे कुछ शॉपिंग करवाइए, थोड़ी सी बड़ी शॉपिंग करवाइए, हजार रुपए दे के देखिए। Develop them, make them put into the hard condition and let them face and support from the behind. So that's all from my side today. I hope आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। Thank you everyone.